आईए अब डिस्कुस करते हैं functions of ecosystem प्रीवेस में हमने देखा structure of ecosystem तो उसका जो structure है उसी के according ecosystem के functions होगे ecosystem बहुत important role play करता है पूरी universe का basic component ecosystem कभी आपने सोचा है कि nature ने जो programming कर दी है वो programming अभी भी चल रही है desert में जैसा environment है वैसा पुराने समय से है अभी भी है और वहां के जो animal है उसी के according होगे है अगर हम sea में जाए ocean में देखिए तो ocean में जितने crustacean है फिशेज है कभी आपने सोचा है कि जो sea पिया गोंगे जिसको snail कहते है उनकी outer covering calcium carbonate की hard क्यों होती है इतनी जादा जिबकि जो fresh water animals रहते है उनका जो covering है वो तो hard होता ही नहीं है यहां के जो snails है वो बहुत बड़े नहीं होते हैं लेकि समुद्र में जो शंक मिलता है वो बहुत ही बड़ा और बहुत hard होता है उसका outer skin जबकि उसके अंदर एक बहुत ही soft animal रहता है तो ऐसा कैसे यह सब कौन बताता है कैसे करता है तो यह main function है ecosystem का जो हर जगह न होते हुए भी पूरा balance करता है अब देखिए कि ecosystem का basic functions का है वैसे तो ecosystem के बहुत सारे function है लेकिन वो सब आपस में interrelated है तो हम सिर्फ basic functions को यहां पे देखेंगे first function है it regulates the essential ecological process ecosystem जो है वो जितने ecological process होते हैं उन सब को regulate करने का काम करता है desert में sand है वहाँ गरम हवाँ चलेगी तभी वहाँ cactus वाले पौधे पाए जाएंगे थौर नी रहेंगे आपने कभी vegetation ध्यान दिया है जब आप desert area में घूमने जाते हैं राजस्थान वगरा साइड जाते हैं तो वहां के जितने भी plants है वह सब थौर्णी होते हैं मतलब उसमें चोड़ी चोड़ी काटे के समान रचनाई होते हैं और जब हम इदर प्लेटो एरिया में आते हैं तो यहां के जो plants रहते हैं उनकी लीफ बहुत चोड़ी होते हैं तो थौर्णी इसलिए होते हैं क्योंकि उनमें पानी को अपने अंदर रोकना रहता है वहां सैक्यूलेंट्स होते हैं जैसे cactus, well known example is cactus, cactus बहुत फ्लेशी रहता है उसका जो stem है वह एक फ्लेश में अन्वेश में और जो थैल स्ट्रक्चर है वह उसका stem रहता है तो इस तरह से जितने भी ecological process रहते हैं जहां भी balancing करनी होती है वह ecosystem करता है second इसका basic function है इस supports life system यह पूरे life system को support करता है चाहे वह aquatic हो चाहे वह desert हो या कि वह aviation वाला हो मतलब इसकाई में जितने birds उड रहे हैं उनका भी तो support system है life support system यह सब को regulate करने का काम ecosystem का है इसके अलावा बहुत सारे ऐसे cycles चलते रहते हैं बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स के बीच में एलन एक्जामपल है water cycle पानी जो है हम कैसे जानते हैं पानी कैसे आता है एक ले में अगर सोचें कि जमीन में पानी कैसे आता है तो हम बोलेंगे कि बारिश होती है तो पानी आता है बारिश होने से पानी आया हम उसको यूस किये वो बह करके नदी नालो में गया वहां से होता हुआ वो ओशन में गया और इस बीच में सनलाइट के प्रेजन्स में चाहे वो नदी है नाले है रन ओफ हो रहा है ओशन कहीं पर भी पानी है तो वो साइमल्टेनियसली इवैपरेट भी हो रहा है उपर जा रहा है और उपर जाकर कि वो क्लाउड बनाएगा और फिर वो जमीन पर आएगा तो ये एक कम्प्लीट सा साइकल एंवायरमेंट में चलते रहते हैं उन सभी साइकल्स को रैगूलेट करने का काम इको सिस्टम करता है ये ईको सिस्टम का मतलब एक कमांड है उसके उपर बहुत जादा काम का बोज और पूरे सब जगह देख करके बैलेंस बनाकर के रैगूलेट करता है इसके हेर्भी वोरस, कार्णी वोरस, H玩nivores कार्णी वोरस का भी डिफरेंश woh legislatur, उसमें भी दो आप के लेवल के लेवल के लीवल के साम कार्णी वोरस लेवल वन या प्रैमरी क्रणी वोरस और सेंडरी कार्णी वोरस यसे बहुत सारे ट्रॉफिक लेवल हैं तो हर ट्रॉफिक लेवल को 컨्ट्रोल करने का काम, उसको मेंटेन करने का काम, उसको रेगुलेट करने का काम एको सिस्टम ही करता है। Energy flow यह भी बहुत ही important function है ecosystem ही, हमको मालूम है कि sun sea energy आ रही है, sun sea energy आ रही है green plants में, ग्रीन प्लांट से जो हर्भी वोरस एनिमल है वो लिये, हर्भी वोरस के बाद कार्णी वोरस लिये और कार्णी वोरस से होते हुए वह डेटरिटस में चली गई, मतलब जब उनके डेट हुई तो वो नीचे चली गई एनर्जी तो यह सब फंक्षन एको सिस्टम से ही रेगुलेट होते हैं इसके अलावा अगर नेचर में देखा जाए तो एक सीक्वेंस है फुड का जो फुड की केमिकल एनर्जी है वो एक जगह से दूसरे जगह दूसरे से तीसरे जगह इस तरह से अलग लेक्ट्रॉफिक लेवल पर करने से जाती है जैसे कि आ कछेर जो एनर самом-चेर का लगह अब जो अनरौय के यह और जो उसके में अनर्जी कहाँ से आएगी उसके में इनर्जी आएगी जो घास खाने वाले आंड पर है उससे तरह से फुड का कम्प्लीट चेन बन जाता है और इस चेन को भी रेगूलेट करने का काम ecosystem का ही है इसके अलावा बहुत सारे ecological pyramids होते है ecological pyramids अभी हम आगे के lectures में continue करेंगे food chain food wave ecological pyramids ecosystem energy flow यह सब ऐसे बड़े-बड़े functions हैं जो regulate होते हैं ecosystem के बारा अब एक understanding आपको यहां पर बताना चाहती हूँ कि ecosystem और ecology यह दो वर्ड में difference क्या है हम बार-बार ecosystem ecosystem बोल रहे हैं लेकिन आप जब पढ़ेंगे तो बहुत बार ecology भी आएगा तो ecology और ecosystem में क्या difference है क्या similarity है तो अगर हम ecology बोले तो सबसे शवल शब्दों में अगर बोलें तो ecology का मतलब होता है study जैसे geology हो गया sociology हो गया psychology हो गया anthropology हो गया मतलब उस चीज की study करना उसी तरह से अगर environment के study करें और उनके बीच का relation बनाए living non living उनके जितने components हैं तो उसकी study जो है वो ecology कहलाए और जहां यह सब रहते हैं living non living biotic abiotic component जहां रहते हैं वो place वो जगह वो इस थान यह कहलाएगा ecosystem तो कभी ecology और ecosystem में difference मतलब confused मर्थ होईएगा ecosystem का मतलब होता है जगह और उस जगह की study कहलाती है eco-logic तो इस तरह से ecosystem के functions बहुत important हैं जिनके बिना हमारा जीवन संभव ही नहीं है के अेकम एफर का मतलब ही तरह से लिए जितर बाइबें दूम हो घट कर माऊे अनला जा जाओव जा रहता हैं जा राथ हैं जीडनल द cancel कर लोगकर हैं झाया की और रहता है